बहुर गोर लग रहा है राज लग रहा है पस्जड का मौसा मा रहा है क्यों बन गया लग जातार काल याई प्याज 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 और दाल ठीक लगेगा नई लाइट यहाँ यह था हमारे कमरे का बैट जो काटके अलग-अलग कर दिया गया है कभी भी अपन रूम पे जब पलंग होई रा बनवाते हैं रूम सेटिंग कराते हैं तो यह ध्यान दे की है कील मार देते हैं, यह लोग कीवेगे पहले में दिया देया था और पूरे दिवाल पर यह देखे कील मार दिये थे से निकला है और इस रूम में सेटिंग हो रहा है यह तूड गया यहां पर अपन प्लाई मारके इस जगह की प्लाइटिंग कर देंगे नए सीरे से चलेगा कुटिंग करा दिये हैं और यह मैचिंग करें किसो भीड़वा देंगे तो यह जो रूम आप देख रहे हैं यह गेश्ट लोग के हिसाब से मैं यहां बना रखा था और यहां पर फोल्डिंग वाली मतला मारी पूरानी वारी पलंग थे जो इस्टेट जमाना का था उसको मैंने जो नया जो रूम बनाया था पीछे के आम बेड़ के नीचे तो वहा भारत मिशन यह जो मिशन नीकरहिस की कारण जो हमारे आसपास एकदब मस्त साफसफाई है हर सपता हमें तीन दीन या चार दीन यह लोग आते हैं और पूरा पूरा यहां का कछड़ा उठा के ले जाते हैं जिससे यहां की साफसफाई और मस्त बढ़ गई है यह पर्स मंगाने का कारण यह है कि अभी थोड़ी तेर पहले मैं वहा होटल के पास गया था एक फालू चाप में ट्राई किया उसके बाद संख्या बढ़ती गई मैं घर भी भेजबा दिया उसके बाद रामलला के लिए मंगवाया फिर सचीन आ गया सचीन को आलू चाप कि लाया तो उसके बाद अचानक हम लोग लाल चाय का भी आटर कर दिये हैं खड़े-खड़े चाय लाता हुआ गिलास देखके ना दिल गद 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 जाता है इसा प्रतीत कर रहा है तो उस मैना को फोकस को ना वो देख उसके लिए ना वो पावरफुल वाला मो सब्सक्राइब कर दो दिन में ले ले लेना ना गोरु से दो हजार ले में तो कि पान में बैठे बैठे अचानक कि दर चंद्रचूरण आ गया और उसके बाद अखलेस महराज आ गया और हम लोग तीनो जन का यहीं से ज्यादा तुर नहीं थोड़े तुर जाने का प्लान ह हुआ है तो आज ट्रिपलिंग करके हम लोग जाने वाले हैं यहां से मुन्डाडी करके यह जगा है हमारी सांसद महधाया जो की हमारे जस्पूर टैयगर छेतर की सांसद है उन्हें के निवास के आसपास तिया तो सायद वहीं जाने का प्रोग्राम बना हुआ हूआ है तो तुम्हाराज इस सफर की सुरुवात के नाम पर दो शब्द आप अगर बोलना चाहते हैं तो इस संकोज बोल सकते हैं इलहाल तो हम लोग अभी अचानक तै हुआ कि भई हमको जो है थोड़ा सा हमारे सांसत महोदया से नहीं मिले हैं तो क्यों न एक बार मुलाकात कर लिया जाए तो उसी संदर्व में हम निकलें है फोई काम आप तो है नहीं बस मुलाकात करके आना है बुम्हारा है और आपर साथ में हमारे चंद्रचूड बंजारा जी भी है और सबका साथ सबका विकास एसी तर्च पर हम लोग एक साथ दिंगले हुए है हापे मीठी मीठी धूप भी लग रही है मीठी धूप तो खर नहीं है ऐसी तैसी करने वाला ही धूप है यह बहुत है जगह ही वैसा है कि पर ब्रेक लगाना ही चाहिए सत्य है क्योंकि जगह भी अपने देख रहे हैं इस तरह पहाड़ी आए इस तरह पहाड़ी और उस तरह भी पहाड़ी है यही धरोहर के कारण जस्पूर अपना प्रसिद है और इससे और बहत्रिन जगह और है जहां हम अभी जा रहें वर्तमान में यहां हाथियों का भी आतंक हमेशा लगा रहता है साम हुआ मतलब इस छेतर में निकलना मुश्किल हो जाता है तो हम भी प्रयास यही करेंगे कि साम तक जो है घर आई जाए तो बहुत अच्छी बात जो है महराज ने हमें यहां पर बताई और अचानक महराज का जो इस जगह बाइक रोकने का में उद्देश यही था कि जस्पूर के कुछ इस्थितियों से आप लोगों को रूबरू कर यह सरीर के लिए आर्थिक मानसीक और सारीरिक तीनो रूप से कश्टप्रद है तो लेकिन महराज मानने को तैयार ने मीठी मुस्कान के साथ यह है बंडरी पानी का जोग मेंडर बहार जीरो किलोटर राइट साइड जाता है यह रस्ता सराइटोला की तरफ और यह रस्ता जाता है तपकरा की तरफ और यहां पर हमारी सांसत महदया जी का निवास इस्थल है जो राइगड और जश्पूर शेत्रे की MP है मेंबर आफ पालियामेंड पर जोगार करेंगेंड आफ तो अंश्पूर अभी आपट निकल गाई अच्छा निकल गई क्या है यह हमारे सांसद मोदया जी के पिताजी है जो हमारे बाग बाहर के पास ही को खिया कहार में रहते हैं और यह हमारे सांसद मोदया का घर मुंडड़ी में अधिकारी करते थे उनके मेंबर रहता था उस कमेटी के मेंबर तो अभी हम लोग हमारी राइगर जस्पूर छेत्र की जो शांसद मोदया है है श्रीमती गोमती सायजी उनके निवास सक्तल में बैठे हुए हैं हाला कि अखनेस और चंद चूण आ रहे थे मैं तो घूमने के हिसाब से हां पर पहुंचिया मेरे को पता भी नहीं था कि यहां आना हो रहा है कि अब करम पानी करदीन हो अब अरे क्या लिए पुछ नहीं है हमारे परिवार का रहे यह असंसत बने इसलिए नहीं हम लोग लोग तो मेरे चाश कर लिया तो तीन वागया मेरे चाह भी आख तो मैं तीन मेरे हाथ टूच करने के बाद एक साथ चिपके हुए मतलला मेरे कि किसमत में है तो तीनों को में खाऊंगा इनका भी किसमत का किसमत में दुरिट था था तो महारा दनी मार दिया माफ है महारा से लिए वाह मैं जा गया तो बसकुछ दिर यहां पर हम लोग रहेंगे उसको आप निकल जाएंगे फिर से वापस अरे वह यह देखे मिल गया लाल चाह है आने वाले वस्त्रों का और जाने वाले बिद्वानों का जाने वाले बिद्वानों का बहुत नाम होता है और वहां जो भी प्रबुधिजन अपना जो है सभा को संबोधित की अपना व्यक्तव रखे तो सभी ने एक ही विशय परका है अच्छा लगा चुरूलिक जठा के हैं एक दम सांत वातावरड और हमारे जो सांसत महदया के जो हस्बेंड है वह वादन अभी वादन में भी जो है काफी आगे हैं और गीत संगीत काफी काफी रूची है काफी देर उनसे बात चीत करने के बाद आखरी में मेरा एक इसलिए एक जो व्योहार बनता है वह ऐसा महसूस इसलिए हुआ क्योंकि वह गायन वादन से संब्दित कुछ-कुछ ऐसा बात किये जिसका जो है मैं भी काफी प्रेमी हूं यह जो छेत्र दीक रहपूरे जंगल लगा हुआ है घर से और उसी जंगल के रास्ते हाथी यहां जहां पहुंच जाता है छोड़ा सही है मेरे को लग रहा है कि होटल है कच्छे का जो टपरी है और यहां पर हमारी जो सांसत महदया है उनका एक सुंदर प्यारा सा बोड़ भी दिखाई दे रहा है जहां पर इंडिकेट कर रहे है कि बस यही सा राइट सेड में उनका चरम में रहता है तो उस जगह थोड़ा सा अपन बाइक जो है मोड लेते हैं और एक बार इस जंगल की छोटी सी जो है यात्रा कर लेते हैं यह सामने अब देखिए खतरनाग जंगल है आप सुनिये महराज की वाड़ी मेरे को यह बताया जाए कि हम सिर्फ जंगल घोमेंग यह हाथी के कद्मों तले जाएंगे भी अगर इच्छा है तो जा सकते हैं क्योंकि यह आसपास है किलो गोडर किलो मेटर में मीर जाएंगे दर है देख कितना सुमसान और एक दम पीहडी यह जंगल है पूरा पूरा सरै के पेड़ का यह जंगल है देखिए तरह तरह कि और अब ही कुछ प्रजाती के पेड़ है लेकि सराई पेड़ की मातरा जादा है तो महराज हाथी से बचने का एक ही उपाह सेड़ी आप अपने पिछी जो है डौटे समय एक आदमी को छोड़ लो मैं अपना चस्मा निकाल के महराज को दे दिया है और महराज अब पूरा फुल तबाही लुक में आ चुके हैं और महराज अब पूरा अतुपी उर्चा से परिपूर्ण हो जा और अपनी वाडियों को ताकत प्रदान करें और बोलें महराज के दात भी देखिए बिलकुल सो कर अगर आप लोग अगर हीमत करते हो जाने का तो मैं वहां तक ले भी रख ला हूँ तो कितना दूर है यहां तो यहां से लगवग एक से डेड़ किलमेटर में है और हाला कि यहां भी पूरी-पूरी संभावनाए है कि हाथी हम लोग को कहीं सभी मिल जाए लेकिन जो में इस्थल होता है वहां तक अपन जाएं कि नीजाएं अपन लोग सोच रहे हैं कैसे करें महराज यह जो राष्टा है यहां से कुछ तूर अगर अपन जाएंगे ना तो हांकियों का एक धून्ड ज्यादा तो नहीं लेकिन 2-3 यहां है ऐसा लोकेशन मिल रहा है यह रहते में ह अबस कोई साविधास्ता इसमें से भी अगर घूसा जा सकता है उस सिती का थोड़ा सा अहसास कर लेको फूरा सा अंदर घूस के बस देखते हैं पाकि अंदर जाएंगे नहीं और गाड़ी यहां पर कोई दिक्कत नहीं है तो हम लोग जंगल के अंदर इस जगह पे कुछ दूर उस चीज का एहसास करने के लिए जा रहे है ना कि हाथी देख में जा रहे है अच्छा अगर जोडाना चाहे हां तो आसानी से तोडा सकता है अपने को बचने का तरीका यह है कि आप किसी एक इंसान से आगे रहो और पीछे जो एक इंसान जो पीछे बचा है वो तो तो तही ना कि हासी के चपट में आए गा कि आएगा तुन आदे समय रस्ता तो मालूम होगा ना क्योंकि दिशार्वर्म होने वाला है यहां पर द्यान बत्मा को देखो यार इसके जादा अंदर जाने में तो फट तो मेरा भी रहा है ऐसा हां क्योंकि कुछ दिख रहा है क्या कि निकलने का टाइमिंग हो चुका है और यहां अजावदेर तक रहना उचित नहीं है यह सेकेंट टाइमों निकलता ही है यह फैनली की है कलपना कीजिए हम लोग यहां पे खड़े खड़े आप लोगों के सामने यह बात चीत कर रहे हैं सान पावर बगे रहे हैं और अचानक उस जगह में उस जगह से अगर का हुआ आधी जब पैदल चलते हैं आपन पैदल चल रहे हैं यह आवाज आ रहा है हाथी का में ऐसा आवाज नहीं आता है तो अहसास अहीं और तो यहां से वापस चलना ही उचित होगा कुछ तो हम लोग नहीं एहसास कर लिया और सबसे बड़ी चीज़ तो में जंगल निकल रहे हैं अपने घर की तरफ उसे थे हम लोग उस तरफ से उस रस्ते से और निकल रहे हैं हम लोग इस तरफ से मतलब इतने दूर महीं हम लोग जो है भ्रमित हो गये थे पता नहीं और अंदर घुज गये होते तो क्या होता है तेरा भी कुछ प्राइवेसी है तेरे हर प्राइवेसी को हमनों भंग नहीं कर सकते है वेट कर लेते हैं कर दो कर दो कि अज़ा रहा है तो इसके अनंद आ रहा है तो अनंद पर अनंद की अनुपर्टी यह देखिए यह काफी पुराना बर्गर का पेड़ है और इनकी जड़ों को देखिए कैसे बिखरा हुआ जड़ है अज़ विष्ट और यह क्या तमाटर का चट्नी यह कर दो बटा अ अ कि अने को खा ली अ महराज टेस्ट में लेकिन अभी तो मिर्ची के विपो मेरे को थेजाब मिलाया जिचि को कंट्रोल करने के लिए खम लोगी है चिक्की कानांद लेरहा है कि कि कंट्रोल हो रहा है कि मुन डादी में हमारे यह हाई यहां रहा है नास्ते नटेस्ट होता है वैसा ही लगा ethno बड़ा था वह बिल्कुल है अपनलोग घर में बनाते हैं एकदम ओरिजिनल दाल वगरा को जो पीस का वैसे था टमाटरी की चटनी भी एकदम बहतरी और यहां पर हम लोग बोले कि चाय मिलेगा क्या तो दूच चाय नहीं मिलेगा लाल चाय मिलेगा बोले लाल चाय बन रही इस्पेशन शाय वैपिनेक बाद हम लोग यहां से निकलते हैं बाग बहर के लिए हम लोग पहुँच चुके हैं पंटरी पानी के उद्यान विभाग का नरसरी इधर लगे वह नीबू के पेड़ और यह आलू की खेती भी की हुई है यहां पर घुमते घुमते शाम के लगभग चार बज गये और काफी अच्छा लगा आज का दिन काफी अच्छा गुजरा महरात के साथ चंद्रचूड के साथ छोटा सा हम लोग आई जो ट्रिप था केंद हुट